Hey everyone, welcome back to my channel BL Manga lover. So चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। लास्ट चैप्टर में हमने देखा था कि हमारे बाइलो ने साफ मना कर दिया था किसी भी स्टूडेंट को एक्सेप्ट करने से, एंड फेंग यानली ने कहा था कि अगर तुम उन्हें एक्सेप्ट नहीं नहीं करोगे तो तुम्हें कोई भी पावर या फिर कल्टीवेशन के लिए इमोर्टल जो ग्रास होंगी वो तुम्हें नहीं दी जाएंगी, तुम्हें हर्ब्स नहीं दी जाएंगी और तुम्हें ये रूल्स पढ़ना होगा। और उसे एक बुक देता है जिसे पढ़ने के बाद हमारा जो बाइलू होता है वो काफ़ी ज़्यादा परेशान हो जाता है क्योंकि उसे भी कल्टीवेशन के लिए हर्ब्स की ज़रूरत थी, जो कि अगर वो एक स्टूडेंट एक्सेप्ट नहीं करता है तो उसे ये सारी फैसिलिटी नहीं दी जाएंगी। फेंग यानली कहता है कि ब्रदर ने तुमसे कहा कि कल तुम सुबह आ जाना और एक डिसिपल तो चूज़ करना ही पड़ेगा, अगर तुम लेट हो गए तो तुम देख लेना। ये बात सुनते ही मिस्टीरियस कहता है कि ये तो ग्रेट बात है ना, ये बहुत अच्छी बात है, आयु ज़रूर जाएगा और एक डिसिपल तो ज़रूर चूज़ करेगा। ये बात सुनते ही फेंग यानली वहाँ से जाने लगता है और कहता है कि ज़्यादातर जो भी स्टूडेंट चुने जाएंगे तुम्हारे द्वारा वो सारे वेस्ट होंगे और तुम भी वेस्ट हो, समझे तुम। ये बात सुनते ही हमारा बाइलू कहता है व्हाट, तुमने क्या कहा। एंड हमारा फेंग यानली तो अपनी शॉर्ट में फ्लाई करते हुए वहाँ से चला जाता है, लेकिन हमारा जो बाइलू होता है वो अपने रूम के बाहर आता है और कहता है कि कौन वेस्ट है, तो मुझे बताओ, मैं जानना चाहता हूँ। और तभी हमारा मिस्टीरियस कहता है कि आयु वो जा चुका है और तुम उसकी बातों की चिंता क्यों कर रहे हो, तुम्हें जाकर रेस्ट करना चाहिए। तभी हमारे बाइलू के सिर पर एक मैपल का पत्ता अगर गिरता है जिसे देखकर हमारा बाइलू कहता है कि ये मैपल का पत्ता ये कुछ ज़्यादा ही रेड नहीं लग रहा है। ये बात सुनते मिस्टीरियस कहता है कि हाँ, इसे इतना रेड होना ही चाहिए क्योंकि ये ईस्ट अंटार्कटिका का मैपल पत्ता है, तो इतना ज़्यादा रेड होना कोई बड़ी बात नहीं है। ये बात सुनते ही हमारा जो बाइलू होता है उस मैपल के पत्ते को स्निफ करता है और कहता है थैंक यू सो मच, अब मुझे जाकर रेस्ट करना चाहिए और तुम भी जाकर रेस्ट कर लो, कल मिलते हैं, ओके बाय बाय। अब दूसरे दिन का दिन हमें दिखाया जाता है जहाँ पर सभी लोग इकट्ठा हो चुके हैं एंड हमेशा की तरह हमारा फेंग याली हमारी बाइलू पे गुस्सा कर रहा होता है और वो कहता है कि सभी लोग कब से वेट कर रहे हैं, सॉफ्ट बन है कहाँ, उसकी हिम्मत कैसे हुई इतना लेट होने की। एंड तभी हमारा मेसीवियस उसे समझाने की कोशिश करता है कि ब्रदर फेंग प्लीज़ मेरी बात समझिए, आयु ने कहा था कि वो लेट नहीं होगा और उसने कहा है कि वो यहाँ पर आएगा, दैट मीन्स वो आएगा, वो कभी भी अपना प्रॉमिस नहीं तोड़ता। ये बात सुनते ही हमारा फेंग याली कुछ भी नहीं बोलता। एंड नेक्स्ट सीन में हमें हमारा यह चांद दिखाया जाता है जो कि हमारे बाइलू का ही वेट कर रहा था एंड वो सोचने लगता है कि लास्ट नाइट जो पर्सन केव में था क्या ये सच में बाइलू ही होगा या फिर कोई और है। तभी हमारा फेंग याली दिखाया जाता है जो कहता है ब्रदर हमें स्टार्ट करना चाहिए ये सारा समारोह और आप कब तक उसका वेट करेंगे, वो सॉफ्ट वन नहीं आने वाला है। ये बात सुनते ही उसके ब्रदर कहते हैं कि ए फेई, तुम्हें अपनी बातों पर ध्यान देना चाहिए। अब हमें ये बताया जाता है कि इतने सारे स्टूडेंट चुने क्यों जा रहे हैं, इतने सारे डिसिपल की ज़रूरत क्यों है।
Immortal world and demon world के बीच एक बहुत बड़ी बैटल हुई थी, जिसमें ईस्ट पोल सी के रियलिज्म में जो है आई I mean mean, उनके फाउंडर जो हैं मेंग याओ उनकी डेथ हो चुकी है एंड वही मिसीविस के फादर हैं एंड जो करंट हेड है ईस्ट पोल रियलिज्म के उनका नाम सुयंग हमें बताया गया और वो फिंग यालिंग के एल्डर ब्रदर है। एंड तभी सुयंग कहते हैं कि सभी कल्टीवेशन देखते हुए हम न्यू पर्सन को ज़रूर ऐड करेंगे और अपनी आर्मी को एक दिन पूरा बढ़ा लेंगे पहले की तरह। ये सारी बातें सुनने के बाद मिसीविस थोड़ा सा सैड हो जाता है। वो कहता है, मैं हमेशा सभी को इनकरेज करता हूँ कि वो एक डिसेबल को एक्सेप्ट कर ले क्योंकि मैं फ्यूचर में अपने फादर की मौत का बदला लेना चाहता हूँ। तो ये फेंग याली गुस्से में कहता है कि जाने भी दो, मैं बहुत इंतज़ार कर चुका इस सॉफ्ट वन का, अब मुझे इंतज़ार नहीं करना। तो ये मास्टर श्रेयांग कहते हैं कि एली प्लीज़ थोड़ा सा और वेट कर लेते हैं ना। और ये बात सुनते मिसीविस कहता है कि ब्रदर आप मेरी बात क्यों नहीं समझते, हमें वेट और नहीं करना चाहिए। एंड तभी हमारा बायलू दिखाया जाता है जो कहता है एवरीवन मेरा कब से ज़्यादा वेट कर रहे हैं ना, I am so sorry. लेकिन बायलू आप सभी को ग्रीट करता है। एंड ये बात सुनते ही हमारा फेंग याली कहता है कि तुम्हें क्या हुआ, तुम घोस्ट जैसे क्यों लग रहे हो। एंड तभी हमारा बायलू वहाँ पर बैठता है अपनी चेयर पे और कहता है कि मेरे फेस पे काफ़ी ज़्यादा रैशेस हो गए हैं, इसीलिए मैं उसे कवर करना चाहता हूँ क्योंकि मैं शर्मिंदा नहीं होना चाहता। ये बात सुनते ही हमारा फेंग याली कहता है कि मुझे तुम पर ज़रा भी बिलीव नहीं है, तुम अभी इस स्कार्फ को हटाओ। ये बात सुनते ही मास्टर श्रेयंग कहते हैं कि एली प्लीज़ शांत हो जाओ और बैठो अपनी जगह पर। ये सारे ड्रामों को देखकर हमारा यह जन सोचने लगता है कि मास्टर बायलू के फेस पे सच में रैशेस हुए हैं या फिर वो अपना फेस को शो नहीं करना चाहते। एंड तभी हमें दिखाया जाता है कि सारी चीज़ ऑर्गेनाइज हो जाती है एंड एक अनाउंसमेंट होती है जिसमें कहा जाता है कि मास्टर बायलू आ चुके हैं एंड सभी लोग अपना इंट्रोडक्शन करा दें क्योंकि इस सभी में से हमारे मास्टर बायलू किसी एक को डिसिपल के रूप में चुनेंगे एंड सभी एक के बाद एक आते हैं एंड अपना परिचय देते हैं। एंड सभी लोगों में से किसी की एज सेवनटीन, किसी की एज सिक्सटीन एंड then किसी की एज एटीन रहती है। एंड तभी ये सारी बातें देखते हुए हमारा बायलू उन सभी को इग्नोर ही करता है एंड हमारा मिसीविस कहता है कि आयु तुम उन सभी की तरफ देख क्यों नहीं रहे हो। तभी हमारा बायलू कहता है कि मैं सुन तो रहा हूँ ना, और सुनने और देखने में क्या ही फ़र्क है। और सोचने लगता है कि मुझे किसी को देखना भी नहीं है। ये सारी चीज़ें देखकर हमारे यहचन को बड़ा गुस्सा आ रहा होता है एंड तभी हमारे बायलू की नज़र हमारी यहचन पर पड़ती है और वो सोचने लगता है ओह तो ये भी आया। अब हमारी यहचन की बारी रहती है और वो कहता है कि मैं डिसेबल हूँ जिसका नाम जेई है और ये मेरा सरनेम है और मैं सेवनटीन ईयर्स का हूँ। ये सारी बातें सुनने के बाद फेंग यालिंग कहता है बस बहुत हुआ, तुम अपना पूरा नाम तो बताओ। ये बात सुनते ही हमारा यह चन एकदम क्यूट सा फेस बनाता है एंड काफ़ी ज़्यादा सैड फेस से कहता है कि मैं एक अनाथ हूँ और मेरा कोई भी नहीं है, मैं अपने फ्यूचर मास्टर का वेट कर रहा हूँ जो मुझे नाम देंगे। ये सारी बातें सुनने के बाद हमारा भाई लोग गुस्सा करने लगता है एंड वो सोचने लगता है कि सच्चाई तो सिर्फ मैं ही जानता हूँ कि तुम एक devil Prince हो और कुछ भी नहीं। एंड सडनली अचानक से हमारा फेंग याली हमारे बायलू के फेस से स्कार्फ को उस हटा देता है। ये चीज़ देखते हुए हमारा बायलू अपने फेस को अपने हाथों से कवर कर लेता है एंड वो कहता है ये सब तुम क्या कर रहे हो। तो फेंग याली कहता है कि मुझे तुम पर ज़रा भी बिलीव नहीं है कि तुम्हारे फेस पे रैशेस हैं।
अब तुम अपने हाथों को हटाओ और शो करो, समझे तुम, मुझे देखना है। ये बात सुनते ही हमारा बायलू कहता है कि रियली क्या तुम्हें सच में मुझ पर बिलीव नहीं है? एंड वो धीरे से अपने हाथों को हटा लेता है। एंड वो कहता है कि अब कैसा है, क्योंकि उसके फेस पे काफ़ी ज़्यादा रैशेस थे। ये देखते हुए हमारा फिंग कहता है कि ये क्या हो गया तुम्हें, तुम्हें सच में रैशेस हो गए? तो ये मिसीवियस कहता है कि आयु तुम्हारा फेस। एंड इसी के साथ हमारा चैप्टर खत्म हो जाता है। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। टाटा बाय बाय, सी यू सून।